हेलो दोस्तों, प्लस पॉइंट के यूट्यूब के वीडियोस में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरा नाम है Niket Shah. दोस्तों आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखने वाले हैं कि Resistor का प्रयोग हमारे circuits में कैसे किया जाता है। बहुत ही डिटेल में इस video में थोड़े से कैलकुलेशन वर्क भी है। video अगर पसंद आएगा ना तो लाइक और Share करना ना भूलिए video अपने दोस्तों के साथ में। तो ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। अभी क्या होता है कि Resistor को कनेक्ट करने के लिए, मतलब Resistor में, Resistor को अगर मुझे circuit में लगाना है तो उसको लगाने के दो तरीके रहता है। एक रहता है सीरीज और एक रहता है पैरेलल। ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये कनेक्शन, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, सीरीज। सीरीज में क्या होता है कि रज-, एक Resistor का समझो शुरुआत यहाँ से हुई और यहाँ पे अंत होगा, बीच में हम लोग Resistor कनेक्ट करते गए, इसको बोलते हैं सीरीज कनेक्शन। और यहाँ पे पैरेलल जो कनेक्शन रहता है उसमें क्या होता है कि हर Resistor को अलग-अलग पॉजिटिव और नेगेटिव दिया जाता है, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, पैरेलल रेजिस्टेंस। इतना समझ में आया सीरीज क्या है पैरेलल क्या है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। मान लो अगर आपके पास एक circuit है, ठीक है, इस circuit में मान लो कि यहाँ पे Resistor ये फूट गया है या ख़राब हो गया है, वहाँ पे Resistor को आपको लगाना है 200 ओम का Resistor लगाना है। कौन सा लगाना है, 200 ओम का Resistor. लेकिन समझो आपके पास लॉकडाउन चल रहा है या 200 ओम का Resistor उस समय आपके पास नहीं है, आपके पास 100 100 Ohms के दो Resistor है या 50-50 ओम के Resistor है, तो आप उसको कैसे लगाओगे? समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बताने की कोशिश करूँ? 200 ओम का Resistor आपके पास नहीं है, आपके पास उससे कम वैल्यू का Resistor है, तो आप उसको कैसे लगाओगे circuit में? सिंपल तरीका, इसको सीरीज में लगाना पड़ता है। मान लो कि जैसे 100 100 के दो है, तो आपने एक Resistor यहाँ पे लिया, उसका एक हिस्सा दूसरे Resistor के साथ में जोड़ दिया और यहाँ पे मतलब ये हिस्सा और ये हिस्सा हमारी circuit में चले जाएगा। तो total resistance 100 plus 100 is equal to 200। यहाँ पे क्या होता है, वैल्यू को प्लस किया जाता है, यानी कि इंक्रीज किया जाता है। इसी प्रकार से मान लो कि 50-50 ओम के रजिस्टर्स है आपके पास, तो इस तरह से चार 50-50 ओम के Resistor ले लिए तो आप उसकी वैल्यू को भी टोटल करके 200 Ohms आप बता सकते हो। इसी प्रकार से समझो एक 100 ओम का है, दो 50-50 के, तो भी चलेगा। इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग सीरीज कनेक्शन। सीरीज कनेक्शन का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, total resistance equal to resistor 1 plus resistor 2, मतलब एन नंबर ऑफ Resistor, मतलब ये चार Resistor लगे हुए हैं तो टोटल Resistor कितना हो गया, इसको प्लस करो इससे, इसको प्लस करो इससे, इसको प्लस करो इससे, टोटल जितना भी निकलता है वो हो गया तुम्हारा Resistor का वैल्यू। कौन सा, सीरीज में। सीरीज में क्या हुआ, उसका मतलब क्या हुआ, जब भी सीरीज में हम लोग Resistor को लगाते हैं तो उसकी वैल्यू क्या होती है, इंक्रीज होती है, यानी कि बढ़ती है। इसी प्रकार से और एक देखते हैं हम लोग। मान लो कि यहाँ पे आपको 200 ओम का Resistor लगाना है और आपके पास जो Resistor है वो समझो, अ, 500 Ohms का है, तो आप क्या करोगे, उसकी वैल्यू घटाओगे कैसे? फिजिकली तो वैल्यू घट नहीं सकती, तो उसको घटाओगे कैसे? बहुत ही सिंपल तरीका है, उसको हम लोग को पैरेलल लगाना पड़ता है। ये आप देख सकते हैं, ये पैरेलल चीज़ है। यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे तो R one, R two, R three, R four सभी को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों लाइन गई हुई है अलग अलग।
इसको हम लोग बोलते हैं पैरेलल कनेक्शन। इसका मतलब होता है इसमें डिक्रीज होता है, वैल्यू क्या होती है, डिक्रीज होती है। इसको बहुत ही डिटेल में एग्जाम्पल के साथ में देखेंगे। जानकारी के लिए बता दूं, हम लोग ने ऑनलाइन में भी कई सारे कोर्सेज चालू कर दिए। ये कोर्सेज में Electronics है जिसमें पीसीबी रिपेयरिंग आता है, इलेक्ट्रिकल्स है, होम अप्लायंसेज रिपेयरिंग है, computer hardware, laptop repairing, mobile repairing, computer software में भी Electronics के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शंस है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर भी बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि एडवांस एक्सेल हो गया, टैली हो गया, फिर वीडियो एडिटिंग हो गया, साउंड एडिटिंग हो गया, रोबोटिक्स हो गया। ये सब कोर्सेज करने के लिए आपको केवल मोबाइल में एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ता है जो कि गूगल प्ले स्टोर से आपको मिल जाएगा। एप्लीकेशन का नाम है PlusPointTraining न्यू। ये गूगल प्ले स्टोर में आप सर्च करोगे ना PlusPointTraining, तो भी आपको ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। अधिक जानकारी चाहिए तो मेरा WhatsApp नंबर है, इसमें मुझे केवल हाई का मैसेज डाल दीजिए तो मैं पूरी जानकारी आपको WhatsApp के माध्यम से भिजवा दूँ। ओके, तो यहाँ पे अभी हम लोग देख रहे हैं डिक्रीज इन वैल्यू, यानी कि Resistor की वैल्यू डिक्रीज कैसे किया जाए। तो मैंने आपको बताया कि इसको पैरेलल लगाना पड़ता है। चलो उसको एग्जाम्पल के साथ से जोड़ के देख लेते हैं। सबसे पहले तो उसका फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला बहुत ही आसान है, one upon total resistance equals to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus one upon R four. ये उसका एक्चुअल में आ, क्या बोल सकते हैं, उसका आ, सूत्र है। ओके, ये उसका फॉर्मूला है। आप इस तरीके से भी लिखते हो, R T is in total resistance equal to one raise to one plus R one plus one raise to R two plus one raise to R three plus one raise to R four. इस तरीके से भी आप लिख सकते हो, इस तरीके से भी लिख सकते हो। अगर आप कैलकुलेटर से करना चाहते हैं तो इस तरीके से कर सकते हो, बहुत ही सिंपल है। चलिए हम लोग करके देखते हैं इसका इस्तेमाल। मान लो कि यहाँ पे आपने 10-10 ओम के दो Resistor लगाए, कितने? 10-10 ओम के दो Resistor पैरेलल में लगाए, तो आपको टोटल रेजिस्टेंस कितना मिलेगा? अगर समझो मल्टीमीटर से आप चेक करने की कोशिश करोगे तो कितना मिलेगा। चलिए फॉर्मूला देख लेते हैं। मान लो कि ये फॉर्मूला मैंने लिया है, total resistance equal to one upon one raise to R one plus one raise to R two, इस फॉर्मूला का इस्तेमाल किया है। तो अगर मैं टोटल रेजिस्टेंस देखना चाहता हूँ equals to one raise to one upon ten, ये टेन मैंने आर वन का लिया प्लस वन अपॉन टेन मैंने ये are to का टेन लिया हुआ है, तो टोटल रेजिस्टेंस क्या आ गया one upon zero point one plus zero point one. Total resistance अगर zero point zero one one को टोटल कर दिया तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा हमें टोटल रेजिस्टेंस फाइव मिलेगा। समझ में आ रही? यानी कि दो अगर 10-10 ओम के Resistor लगाए तो उसकी वैल्यू घटकर कितनी हो जाएगी, टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा पाँच, यानी कि वैल्यू क्या हो गई, घट गई है, यहाँ पे कम हो गई है। समझ में आ रही बात? चलिए और एग्जांपल लेते हैं। समझो पाँच पाँच ओम के Resistor लिए तो उसी प्रकार से अगर कैलकुलेशन करोगे तो यहाँ पे मिलेगा आपको ढाई ओम, वैल्यू घटा दी गई। चलिए और एक देखते हैं, मैंने यहाँ पे तो सेम सेम वैल्यू वाले दिए। मान लो कि यहाँ पे आपने 200 लिया और 50 लिया, एक जो है Resistor की वैल्यू 200 और एक की वैल्यू है 50। तो अगर मैं इस तरह से इसको कैलकुलेशन करूँ तो मुझे यहाँ पे मिलेगा केवल 40 Ohms. समझ में आ रही बात?
इसी प्रकार से और एक यहाँ पे देख लेते हैं, मान लो कि तीन Resistor लिए दस दस ओम के, तो सेम उसी प्रकार से अगर कैलकुलेशन करोगे तो 3.33 Ohms. अगर आपने पहले देखा रहेगा यहाँ पे तो टेन टेन Ohms के दो लेता हूँ तो पाँच ओम मिलता है, तीन ले लिए तो कितना हो गया 3.3 में और कम हो गया। तो इस प्रकार से अगर आपको जब भी वैल्यू को घटाना है Resistor की तो हम लोग उसको पैरेलल लगाते हैं। समझ में आ रही बात? अभी आपके लिए ये होमवर्क है। मान लो कि एक 100 ओम का Resistor लिया, एक 110 ओम का Resistor लिया और एक 20 ओम का Resistor लिया और ये तीनों को पैरेलल में लगा दिया तो टोटल रेजिस्टेंस कितना निकलेगा? चलिए मुझे फटाफट से कमेंट सेक्शन में बताइए कि टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा। याद रखिए कि जिन जो पहले पांच जो कमेंट करेंगे, जो बंदे लोग सही जवाब के, तो उनका मैं नाम अगले video में शॉर्ट आउट करूंगा। तो दोस्तों अभी आपको समझ में आया कि हम लोग ने सीरीज में क्या होता है और पैरेलल क्या होता है। अभी हम लोग देखते हैं Resistor का कलर कोड। अभी Resistor में आप देख सकते हैं अलग-अलग ब्यूटीफुल कलर्स में आपको नजर आ रहा है, लेकिन इससे उसकी वैल्यू को कैसे पहचाना जाए, बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल है। उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक video बनाया है। ये आप Resistor कलर कोड करके यहाँ पे देखो आई का आइकॉन दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करो तो इसका भी आइकॉन मिल जाएगा। ये video भी आपको नज़र आ जाएगा जिसमें मैंने बताया कि इस Resistor का ये जो चार धारियाँ रहती हैं, कलर रहता है, उसका मतलब क्या है, उससे उसकी वैल्यू कैसे पहचानी जाए। I hope कि दोस्तों मेरे video पसंद आया रहेगा। दोस्तों अगर Online Courses अगर आपको कोई भी करना है तो ये मेरा WhatsApp नंबर है, केवल मुझे हाई का मैसेज डाल दो, मैं WhatsApp पे पूरी जानकारी आपको डिटेल्स भिजवा दूंगा। दोस्तों अगर video पसंद आया तो लाइक और Share करना ना भूलिए video अपने दोस्तों के साथ में। अगर आप नए हैं चैनल के ऊपर तो Subscribe का बटन दबा के बेल का आइकॉन दबा दीजिए ताकि मेरे जो भी नए वीडियोस आएगा उसको नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। चलिए इस video में इतना ही। Thanks for listening.